Welcome all of you in Economics with Excellence. Indian economy में हम five year plan study कर रहे थे। तो फाइव ईयर प्लान्स में हमने first five year plan study कर लिया था और सेकंड Five Year Plan भी हमने स्टडी कर दिया था। और आज के इस वीडियो में हम third Five Year Plan के बारे में कुछ चीज़ें जो है, मेजर चीज़ें जो है उनको डिस्कस करेंगे। Third Five Year Plan का जो टाइम पीरियड था वो था 1961 से लेकर 1966 तक। The third five year plan stressed agriculture and improvement in the production of wheat. Third five year plan था वो एग्रीकल्चर की जो इम्पोर्ट इम्प्रूवमेंट है उसको स्ट्रेंथ कर रहा था और जो वीट प्रोडक्शन थी बेसिकली उसकी स्ट्रेंथ में ये ज़्यादा जो था वो फोकस था। बट जो इंडिया और चाइना का जो वॉर था वो स्टार्ट हो गया था। 1962 में इंडिया और चाइना का वार जो था वो स्टार्ट हो गया था और उसके कारण जो इकोनॉमी थी उसमें वीकनेसेस आना जो था वो शुरू हो गया था। तो पूरी की पूरी जो उस समय इंडिया की इकोनॉमी थी और गवर्नमेंट का जो एक्सपेंडिचर था वो सारा का सारा डिफेंस इंडस्ट्री की ओर जा रहा था और जो जितना भी एक्सपेंडिचर था वो इंडियन आर्मी के ऊपर लगाया जा रहा था क्योंकि आर्मी को स्ट्रॉन्ग करना था और इंडिया और चाइना का जो वॉर था वो स्टार्ट हो चुका था। और उस वॉर में हमारी जो आर्मी थी उसको बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने अपना सारा का सारा जो फाइनेंस था वो डिफेंस सेक्टर में लगा दिया था। 1965 1966 में 1965 एंड 6 में इंडिया जो था वो वॉर जो था इंडिया और पाकिस्तान का उसके साथ जो था वो जूझ रहा था। और उसके साथ साथ 1965 में कई देश में कई सूखे पड़े पड़े थे, ठीक है। देश की जो एग्रीकल्चर थी उसमें जो था वो सूखा पड़ चुका था, पूरी की पूरी जो लैंड थी वो सूखे के अंदर जो थी वो आ चुकी थी। और यही जो कारण है जिन्होंने बाद में इन्फ्लेशन को जो था वो ओरिजिनेट किया था या इन्फ्लेशन को जन्म दिया था। तो उस समय गवर्नमेंट की एक ही प्रायोरिटी थी कि जो प्राइजेस हैं उनको स्टेबलाइजेशन करना। इन्फ्लेशन में जनरली क्या होता है कि जो प्राइजेस होते हैं वो हायर हो जाते हैं। इन्फ्लेशन का मतलब होता है regular increasing in general price level. तो उस समय गवर्नमेंट की प्रायोरिटी थी कि जो प्राइजेस है उनको स्टेबलाइज करना। उसके बावजूद भी जो कई सारे डैम्स थे उनकी कंस्ट्रक्शन जो थी वो चालू थी और उसके साथ साथ जो सीमेंट एंड फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर के जो प्लांट्स थे वो भी बिल्ड हुए थे इस Five Year Plan के दौरान। और पंजाब में जो वीट की प्रोडक्शन हो रही थी, उसकी जो प्रोडक्शन थी वीट की, वो ज़्यादा हो रही थी। मतलब पहले से जो थी वो ज़्यादा हो रही थी। तो ये जो Third Five Year Plan था बेसिकली वीट प्रोडक्शन को जो था वो इम्पोर्टेंस दे रहा था। तो इसके लिए उन्होंने पंजाब में कई सारी fertiliser high yield variety seed जो थे वो इंट्रोड्यूस किए थे। इस कारण से वीट की जो प्रोडक्शन थी वो इंक्रीज हो रही थी। बहुत सारे जो प्राइमरी स्कूल्स थे वो भी इस प्लान के अंतर्गत जो थे वो बनाए गए थे। बहुत सारे प्राइमरी स्कूल्स थे जो कि रूरल सेक्टर में डेवलप किए गए थे Third Five Year Plan के अंतर्गत। और उसके साथ साथ जो पंचायत इलेक्शन थे, पंचायत इलेक्शंस जो थे वो भी इसी Five Year Plan के अंतर्गत जो थे वो स्टार्ट हुए थे। और पंचायत के द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि थे उनको डेवलपमेंट के जो वर्क थे उनको इंक्रीज करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो मिल चुकी थी। और उसके साथ साथ इंडिया ने first time international monetary fund से जो था वो बोरोइंग की थी, मतलब लोन्स लिए थे फ़र्स्ट टाइम। और उस टाइम क्या हुआ था कि जो रुपए की वैल्यू थी वो भी डिवैल्यूएट हो गई थी, मतलब रुपए की जो वैल्यू है वो फ़र्स्ट टाइम 1966 में डिवैल्यूएट हुई थी, मतलब जो मुद्रा का मूल्य था वो कम हो गया था। डिवैल्यूएट मतलब मुद्रा का जो मूल्य है वो कम होना। तो फ़र्स्ट टाइम 1966 में मुद्रा का जो मूल्य था, हमारी जो इंडियन करेंसी है वो कम हो गया था या नीचे गिर गया था। और उसके साथ साथ जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड था, जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स थे वो हर एक राज्य में स्थापित किए गए। और इनकी जो सेकेंडरी एजुकेशन है, सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड की भी जो थी उस उस टाइम पर स्थापना हुई थी। स्टेट की जो सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड्स होते हैं उनका जो उनकी जो स्थापना थी वो हर एक राज्य में उस समय की गई थी। और ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि जो हायर एजुकेशन है और जो सेकेंडरी एजुकेशन है उसको डेवलप करना। और उसके साथ साथ स्टेट रोड ट्रांसपोर्टेशन कॉरपोरेशन की भी उस समय स्थापना हुई थी। और जो लोकल रोड रोड्स की जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट थी या लोकल रोड्स जो थी उस समय पर बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो भी स्टेट को मिली थी।
और उसके साथ साथ जो टारगेटेड ग्रोथ रेट थी, इस Five Year Plan के अंतर्गत जो टारगेटेड ग्रोथ रेट थी वो 5.6 परसेंट थी, but actual growth growth rate जो थी वो 2.4 थी, जो कि टारगेटेड ग्रोथ रेट से काफ़ी कम थी, क्योंकि उस समय क्या था, Third Five Year Plan के टाइम में जो इंडिया और पाकिस्तान का जो वॉर था वो स्टार्ट हो गया था, उसके कारण जो ग्रोथ रेट थी उसमें कमी आई थी। जो थर्ड फाइव ईयर योजना थी या Third Five Year Plan था उसको गाडगिल योजना भी कहा जाता है। और ये जो थी ये जॉन सैंडे और सुखमय चक्रवर्ती के मॉडल पर जो थी वो आधारित थी।